Ram Ram Arjun भाई, क्या हाल चाल?
<laughs> Ram Ram के ढंग है।
बस राजी खुशी।
बहुत बढ़िया।
और घर में सब राजी?
घर है सब बढ़िया। तू बता।
बस हो रहा है टाइम पास।
व्यूअर्स के लिए <laughs> गवांडी आयो मेरा।
गुवांडी का क्या मतलब हुआ है?
अब तो स्टार्टिंग में यही पूछने लगा।
हाँ <laughs> वो ये तो बता दे।
तो जैसे ना Haryana के अंदर यूजुअली गांव देहात में अलग अलग टर्म्स यूज़ होती हैं हम रिलेशनशिप्स को डिस्क्राइब करने के लिए। तो एक भाईचारा हो गया, रिश्तेदारी होगी, कुणबे वाले हो गए, और एक होता है गुआंढी गांव वाला।
हम्म हम्म हम्म।
सो इस तरह के टर्म्स यूज़ होते हैं।
तो अपना तो गुआंढ भी एक है और भाईचारा भी है, क्यों हमारे गांव में भी काद्यान है, तो दोनों हो गए, भाईचारा भी हो गया और गुआंढी भी हो गए।
भाईचारा गुआंढी <laughs>
तो भाई Arjun ने ये पुस्तक लिखी है, the land of the gods, Haryana के ऊपर, the story of Haryana.
Yes,
तो इस टाइटल का क्या तात्पर्य है,
ये ना सो ब्रॉडर आइडिया ये है।
यही टाइटल क्यों चुना?
ये टाइटल इसलिए कि देखो, एक तो Haryana का जो रीजन है जिसमें नॉर्थ में पंजाब है, दिल्ली को तीन जगह से बॉर्डर करता है, साउथ में राजस्थान एरिया भी आता है, यूपी को भी बॉर्डर करता है जहाँ से यमुना एक तरफ से जाती है। ये जो सारा रीजन है इसको अलग अलग नामों से थ्रू आउट हिस्ट्री जाना गया है।
हम्म
जैसे धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र बोला गया, कभी बहुधान्यक रीजन बोला गया। एक नाम जो prominently thirteen century, thirteen fourteen century के रिकॉर्ड्स में भी आता है, सेवनटीन एटीन सेंचुरी में मैप्स में भी आता है, वो Haryana नाम है।
हम्म
Haryana वर्ड का जो लिटरल ट्रांसलेशन है वो है हरि प्लस आयन। हरि मतलब भगवान हरि, आयन मतलब abode. So abode of Hari और land of gods, that is you know,
अच्छा अच्छा, आयन वहाँ से है ये।
हाँ, आयन का मतलब होता है अबोड।
तो ये ऐसे जो हम बोलते हैं कि हरि का आना हुआ जो यहाँ पे कुरुक्षेत्र युद्ध के लिए, वो उससे नहीं है ये।
हम्म हम्म नहीं, उससे नहीं है क्योंकि आयन यूज हुआ है, बट कैजुअली जैसे Haryana के अंदर किस्से कहानी है
अच्छा हाँ, Haryana वाले तो कह दिया करना हरि का आना होया तो Haryana.
Haryana, तो वो Haryana के अंदर जो किस्से कहानियाँ बनती चलती है ना, क्योंकि Haryana को जो चीज़ you know what stands out in Haryana is ये जो हमारी किस्से कहानियाँ, हमारे बोलने के तरीके, हमारे चुटकुले, खाली तो जान ना दें किसी ने हमें, तो उस तरह की चीज़ें हैं जिसके अंदर ये आइडिया है।
<laughs> हाँ। hmm हम्म हम्म
हाउएवर ये क्लियर है कि हरी प्लस आयन के नाम पर Haryana एक यू नो जैसे संधि करते हैं नाम की, तो वो बना है।
ठीक।
और उसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है is land of the gods. Another thing is कि जब land of the Gods नाम रख रहा था तो जाहिर सी बात है बड़ी और चीज़ें सोची, अच्छा गॉड्स के बारे में बात कर रहे हैं या फिर you know it should not send out a wrong message.
Hmm
Hence I was thinking over it, then I realised कि calling it land of the gods is in no way a wrong thing to say, क्योंकि Haryana has for the longest time been the center of you know the Indic civilization. And not just this, Haryana के आप छोटे से छोटे गांव में चले जाओ, आपको बहुत मंदिर मिल जाएंगे इस पूरे राज्य के अंदर।
हम्म। हम्म।
जैसे Bhiwani, अ, नाम Bhiwani का वैसे ओरिजिनल लोकली भी, अ, हम you know somebody wrote a book on Bhiwani, in fact, uh, Bhiwani junction, वो बॉक्सिंग की स्टोरी थी, बट उसके अंदर you know people all across India would see it as Bhiwani, but Haryanvi तो उसे भियानी बोलते हैं ना, जो आया है भानी नाम से।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म।
एक Rajput princess थी, उनका नाम, अ, अ, भानी था, और उनके नाम पर भानी का बना भियानी, भियानी से Bhiwani लिखा जाने लग गया।
अच्छा। अच्छा। ओ,
तो ये जो, अ, स्टोरी है, मतलब जैसे, और Bhiwani के मैंने जैसे बता रहा था कि Bhiwani को छोटा काशी भी बोलते हैं, क्योंकि भवानी, Bhiwani छोटा शहर, अ, छोटा टाउन है, उसके अंदर ढाई सौ के पास टेम्पल्स हैं। It's ह्यूज.
तो शिव मंदिर ज़्यादा है क्या?
शिव मंदिर भी है, अब, अ, लक्ष्मी नारायण मंदिर भी है, कृष्ण मंदिर भी है, सब तरह के मंदिर हैं वहाँ पे।
हम्म।
और इसीलिए वो you know Bhiwani के अंदर अगर आप ढाई सौ मंदिर सोच रहे हो, और Bhiwani के आउटस्कर्ट्स के अंदर जो छोटे गांव हैं, हर गांव के अंदर आपको दूर से वो मंदिर का शिकारा होता है, वो दिखता है आपको।
हम्म।
तो एंड नॉट जस्ट टेम्पल्स, पूरे Haryana के अंदर आपको अलग-अलग जगह नाथ संप्रदाय के बहुत, अ, मठ मिलेंगे आपको। अ, बड़े सारे सेक्ट्स हैं Haryana के अंदर। बाबा राम रहीम भी एक मशहूर सेक्ट हैं, संत रामपाल जी भी एक मशहूर सेक्ट हैं <laughs> थे।
थे।
But, uh, at the same time, uh, ये भी है कि, uh, सेवनटीन एटीन सेंचुरी के अंदर, एटीन नाइनटीन सेंचुरी के अंदर जो आर्य समाज मूवमेंट आया था, उसको भी दोनों हाथों से हरियाणवी ने लपका था।
हम्म। हम्म।
सो, जितने भी रिलीजियस, सोशल रिलीजियस मूवमेंट्स हुए हैं उनको भी हरियाणवी ने पकड़ा।
हम्म।
एंड Haryana की हिस्ट्री ही बहुत सारी, uh, रिलीजन से एसोसिएटेड रही है। And at the drop of the hat everybody makes a quick mention about Mahabharat, and anybody who is a little more aware would quickly remind you also कि भाई the Vedas were written on these lands. And, uh, for same reason actually the cover of the book has, uh, you know, ये जो ये पिक्चर, ये वही है, Rath पे भगवान श्री कृष्ण हैं, पीछे Arjun है, and, uh, I made a special you know effort in ensuring कि यहाँ पर सबसे ऊपर जो फ्लैग है ना,
hmm. Arjun. हम्म। हम्म। दिखाओ, कैमरे में दिखाओ।
सबसे ऊपर जो फ्लैग है उस पे जो हनुमान जी है ना, वो ज़रूर दिखना चाहिए।
हम्म। हाँ।
सो सिग्निफाइंग के Arjun का Rath है।
हम्म।
एंड, uh, ये तो Haryana की जो मॉडर्न स्पोर्ट्स स्टोरीज है ना, जो दंगल के लिए लोग लड़के अपने लड़के लड़कियां प्रिपेयर कर रहे होते हैं, तो लॉर्ड हनुमान तो स-, सब कुछ है।
हम्म। उसमें तो बजरंग बली तो हाँ। हम्म।
So that is how the title of the book, Land of the Gods, the Story of Haryana.
तो इसमें आपने Saraswati का बताया, अ, Saraswati नदी के किनारे ही, अ, वेद लिखे गए होंगे।
Hmm.
तो Saraswati को तो आजकल जो हम पॉपुलर मीडिया में देखते हैं, वैसे तो Haryana का पूरी तरीके से ही मित-, मतलब इस तरीके से मिसरिप्रेजेंटेशन होता ही है मीडिया में, लेकिन Saraswati के बारे में भी आज भी, अ, उसको mythical river ही बोला जाता है।
Hmm. Hmm.
तो क्योंकि आपने इतना रिसर्च किया है Saraswati, अ, नदी पे, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए कि हमारे पास क्या एविडेंस है कि ये नदी यहाँ पे थी, अ, और इसको मिथ कहना, अ, कितना सही गलत है।
Let me first begin by saying this.
भाई हिंदी में थोड़ा।
हाँ भाई। <laughs> तो मैंने कहा हिंदी तो फिर मेरे को हरियाणवी आती है ना, ना ना
वो नि-, वो नीरज चोपड़ा नु का है ना, हिंदी में पूछ लो तो भाई हिंदी में बता दे तू।
ना, फिर हिंदी भी मेरी वो हरियाणवी आती है, हरियाणवी, हरियाण, Haryanvi is the Hindi I know of.
हाँ हाँ चालन दे, चालन दे, चालन दे, Haryanvi चालन दे।
तो, तो नहीं, बात यह है कि जो क्वेश्चन पूछा ना कि मीडिया रिप्रेजेंटेशन और ये जो Stereotypes हैं बहुत सिग्निफिकेंट हैं और बहुत हमेशा से रहे हैं।
हम्म,
इनफैक्ट आई रिमेंबर जब मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में कॉलेज ज्वाइन किया था, बड़ा कैजुअली सुनने को मिला, अच्छा तुम भी आगे बढ़े।
हम्म।
तो भाई मतलब पॉइंट यही था कि जो स्टी-,
अरे अरे दिल्ली यूनिवर्सिटी में तो Haryana के हैं नरे भरे पड़े हैं।
हाँ आप भरे पड़े हैं, पर वो चुनाव जितवाने में बहुत मदद करते हैं।
हाँ, उस <laughs> चुनाव तो, तो डीयू में चुनाव तो गुजरा कर जाटा के बीच में ही हुआ है।
<laughs> डोस डोस तो बस ना ना कॉलेज के अंदर बिहारी भी बहुत, यूपी पूर्बिया जितना क्षेत्र है वहाँ के लड़के
अरे खड़े तो एनएसयूआई से अगर मान लो जाट कैंडिडेट है तो उधर से एबीवीपी वाले गुज्जर को कर देते हैं, तो मेनली तो यही चलता रहता है यार।
तो वही ना कि आप वोट, वोटिंग फिगर के हिसाब से ठीक बढ़िया रहते हैं।
हम्म,
पर मैं Hansraj College से पढ़ा था मैं, ठीक।
हम्म।
तो ये जो Stereotypes हैं वो ऑलरेडी काफ़ी टाइम से एस्टैब्लिश्ड हैं और वो कुछ ना कुछ किसी मीडिया रिपोर्ट्स या किसी डिस्टॉर्शंस की वजह से या फिर नॉट अनबायस्ड और इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर ये सारे के सारे Stereotypes बने हैं। जैसे Saraswati का एक नाम लिया गया, एग्जाम्पल दिया गया यार,
उसके मोटिवेशन अलग भी हैं लेकिन फिर भी।
हाँ मतलब हज़ार मोटिवेशन है और मोटिवेशन के बारे में in fact when we go on तो बुक के बारे में कम आप Saraswati की बात कर रहे होंगे, because I have said this often कि यार Saraswati को, नदी को अगर एक्सप्लोर करना है ना और उसको अच्छे से पढ़ना है तो उसको एक साइंटिफिक मेथड में पढ़ लो।
हम्म, हम्म,
नॉट, नॉट दैट कि कोई Saraswati की बात करे या Saraswati नदी के बारे में कोई मेंशन करे तो एक ऑनस्लॉट स्टार्ट हो जाए कि नहीं अरे तुम तो मतलब ऑर्थोडॉक्स हो, तुम तो कंजर्वेटिव हो, तुम तो यू नो रूढ़िवादी हो और तुम्हें कुछ पता ही नहीं है। पॉइंट ये है कि आप Saraswati नदी का एक्सप्लोरेशन अच्छे से साइंटिफिक तरीके से प्रॉपर रिसर्च मेथडोलॉजीज यूज़ कर कर आप करिए एंड उसके लिए सरकार को सही पुश देना चाहिए। सो इन टर्म्स ऑफ फंडिंग उस उन प्रोजेक्ट्स को फंडिंग मिलनी चाहिए एंड लेट साइंस डिसाइड।
हम्म,
ठीक। दूसरी चीज़ जो आती है And this was said during, you know, by one of the people I interviewed, uh, during the course of research. उन्होंने बोला कि यार Arjun, कोई आपसे ये बोलता है कि भाई Saraswati प्रूव करके दिखाओ, तुम पहले उसे यही जवाब दे रहे हो तो भाई नहीं है ये प्रूव करके दिखा कि मेरे पास जो एविडेंसेस हैं इनको पहले यू नो फॉल्सिफाई करके दिखाओ तो बात करो।
हम्म। हाँ, वही मैं एविडेंसेस क्या रहेंगे?
सो एविडेंस से जैसे मिचेल डैनन उन्होंने बुक लिखी है, एंड देन, um, के एस वाल्दिया सर ने बहुत मतलब very very important work which I recommend to all the viewers, all the listeners, uh, जो यू नो 2016 के अंदर उन्होंने इस पूरे बेसिन को पढ़ा था और एक, uh, गवर्नमेंट को एक रिपोर्ट सबमिट की थी। उस रिपोर्ट के अंदर सारे evidences, um, archaeological, linguistic evidences, geological evidences, सबको क्लब कर कर ये प्रूव करके बताया था कि Haryana का जो रीजन है वहाँ से Saraswati नदी बहा करती थी एंड Haryana का जो रीजन है वो Saraswati का बेसिन था।
हम्म। हम्म।
In fact I will, uh, read this also.
हम्म। कौन सा पेज है?
जैसे ये है पेज नंबर फॉरवर्ड के अंदर ही है, संजीव सान्याल जी ने लिखा है।
हम्म।
सी, सो सेकंड पैराग्राफ है, It says, the Rig Veda also mentions a sacred territory called Sapta Sindhu or land of the seven rivers. The text does not name the seven rivers except that Saraswati is one of them.
Hmm.
Many historians assume that the seven rivers include the Indus, the five rivers of Punjab and the Saraswati. This would be a very large area. However, a closer reading of the Rig Veda shows that the Sapta Sindhu only related to the Saraswati and its own tributaries. This would be a relatively small area between the dry river beds of the Ghaggar and the Chautang, that is roughly modern Haryana.
Hmm.
So modern Haryana का जो रीजन है वो एक्चुअली Saraswati और उसके ट्रिब्यूटरीज का रीजन था, और इन्हीं, अ, इसी एरिया पर वेद लिखे गए थे। सिमिलरली हमने, अ, लिंग्विस्टिक एविडेंसेस या फिर हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस के अंदर जाते हैं या फिर हम टेक्स्ट एक्सप्लोर करते हैं, वी फाइंड जो अर्ली वैदिक टेक्स्ट है वो ये बताते हैं कि Saraswati नदी पहाड़ों से नीचे आई और वो समुद्र तक जाती रही, it would flow down to the oceans.
हम्म। Hmm.
However later Vedic period के अंदर उस लिटरेचर के अंदर एक जगह, अ, स्पॉट होने लग जाती है जिसके बारे में कहते हैं विनाशना। अब विनाशना से मतलब है कि यहाँ पर वो ख़त्म हो रही है।
हम्म।
सो विनाशना एसेंशियली भाई, सो नदी कैसे फ्लो करती है? नदी आपका एक सोर्स हुआ, आपका या तो परमानेंट सोर्स हो सकता है जो ग्लेशियर मेल्ट वाटर हुआ, या फिर it could be fed by, you know rain water, या तो ग्लेशियल वाटर हुआ या रेन वाटर हुआ। अब ये विनाशना ये बत, और द आइडिया ऑफ विनाशना सेज कि नदी के अंदर पानी धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो गया।
हम्म।
एंड फ्रॉम ओशन वो लैंड पर कहीं जाकर विलुप्त होनी स्टार्ट हो गई।
ठीक।
फिर ये विनाशना वाला पॉइंट धीरे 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 ऊपर आता गया एंड अल्टीमेटली पुरानिक लिटरेचर आपको पता चलता है कि भाई नदी नहीं है। एंड मॉडर्न टाइम्स के अंदर हमें नदी नहीं दिखती बट हमें नदी के और एविडेंसेस दिखते हैं।
हम्म।
तो जो एरिया ये डिस्क्राइब करता है वो Haryana से होते हुए सिरसा फतेहाबाद होके राजस्थान होके नीचे जाता है विच मोटा मोटी falls in line with Ghaggar Hakra drainage.
हम्म।
अब apart from this there are many मतलब कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के अंदर Saraswati रिसर्च सेंटर हैं जिसके director A R Chaudhary sir हैं। Professor A R Chaudhary along with many other people, जैसे मैंने के एस वालिया सर का नाम लिया, you know voluminous research work, तो Chaudhary sir among many other people are doing geological studies to find out कि you know what are the evidences और where the river, where is the river, कौन सा कॉज था।
हम्म।
So what geologist do, geologists in general practice try to find out proxies. What, what they mean by proxies is कि कौन कौन से छोटे छोटे ऐसे एविडेंसेस हैं uh, जो बताते हैं कि यहाँ पर से नदी बहा करती थी।
हम्म। ठीक।
एक कॉन्सेप्ट पेलियो चैनल का भी आता है। पेलियो चैनल is something कि पहले नदी कहाँ पर बहती थी, तो आप वो बेसिन पढ़ते हो समझने के लिए कि कहाँ पर उसके सॉइल कलर पढ़ते हो, आप टेक्सचर पढ़ते हो, आप उसके अंदर किसी और तरह का फ्लो स्ट्रक्चर्स अगर कोई बने हुए हैं, gives you a clear idea कि यार नदी यहाँ पर बहा करती थी।
हम्म। हम्म।
तो आप पेलियो चैनल भी स्टडी करते हैं एंड आप इन सबको यू नो जियोलॉजिकल एविडेंसेस को, टेक्सचुअल एविडेंसेस को, <clears throat> लिंग्विस्टिक एविडेंसेस को, सबको आप कोलेट कर कर एक एनालिसिस करते हैं और आप फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं कि नदी थी या नहीं थी।
हम्म।
तो उन बेसिस पर जो रिपोर्ट बनी है एंड मॉडर्न रिसर्च भी, जैसे यू नो नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंदर फर्स्ट टाइम ये आइडिया स्टार्ट हुआ था, बीबीसी ने एक you know imagery, remote sensing imagery के साथ आर्टिकल रखे थे कि भाई Saraswati a mythical river और you know it's flowing back again और थिंग्स लाइक दैट, या उसके एविडेंसेस आप रिमोट सेंसिंग इमेजेस से भी या फिर एरियल फोटोग्राफी से भी आप फिगर आउट करोगे तो आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा कि भाई ये रास्ता है, यहाँ पर नदी बहा करती थी।
हम्म। ठीक।
तो इन सारे एविडेंसेस को इकट्ठा करके पता चलता है कि भाई नदी थी, यहीं पर बहा करती थी, यार और तो नदी है नहीं Haryana में, ठीक, पर Haryana के अंदर कुएं पूरे हैं या बड़ी मतलब पानी का तो सही टोटा है ना Haryana में वो।
ग्राउंड वाटर अभी तो हो गया है, लेकिन पहले तो अच्छा ही था।
हाँ, सो अब धीरे धीरे ख़राब होने लगा।
तीस साल पहले अगर देखा जाए तो तो उसको ये भी कह सकते हैं कि इतना अच्छा जो ग्राउंड वाटर लेवल था वो भी एक एविडेंस है।
हाँ, ग्राउंड वाटर ऑफ कोर्स एक एविडेंस है। सी ग्राउंड वाटर्स क्या होते हैं कि आपके धरती के अंदर अलग अलग बेड्स होते हैं।
हम्म।
बेड्स इन द सेंस कि लिथोस्ट्रैटिग्राफी, आपके अलग-अलग, अ, रॉक स्ट्रक्चर वाले बेड्स हुए।
ठीक।
उसके बीच में एक्विफर्स होते हैं। एक्विफर्स होता है आपका सोर्स होता है जो ग्राउंड वाटर का होता है।
ठीक है।
वहाँ पर किसी एक लेयर, नीचे वाली लेयर होगी इम्पर्मेबल, ऊपर वाली लेयर से आपने वहाँ पे पानी रुका हुआ है, आप वहाँ से पानी पुल आउट करने की कोशिश करते हो।
ठीक है। हम्म।
तो वेल्स के अंदर यूजुअली वही चीज़ होती है कि you try to tap into the fresh water, खारा पानी तो पियोगे नहीं था।
हम्म। हम्म।
सो जो फ्रेश वाटर को टैप करने के लिए आप वेल्स डिग करते हैं, अगर आप अच्छे खासे किसी एक रीजन के अंदर फ्रेश वाटर वेल्स लेकर यू नो डिग कर पा रहे हैं और पानी का आपका सोर्स ठीक है और नदी कोई आपको आसपास एग्जिस्ट करती दिखती नहीं है, तो this is also a casual, uh, you know evidence कि भाई कभी ना कभी थी।
हम्म। हम्म। होगी कभी। हम्म।
And that this also falls in line with what has already been said by numerous research and researchers and me of course in this discussion कि, uh, archaeological, textual, linguistic, uh, geological evidences align करते हैं, then we clearly find out कि भाई Saraswati नदी यहीं से बहा करती थी।
hmm.
Then of course जब हम, uh, you know, uh, Mister, uh, Sanjeev Sanyal, he writes in his book, uh, uh, yes, uh, कि, uh, ये जो Saraswati हम बड़े कैजुअली इंडस civilisation बोलते हैं, it should rather be called you know Sindhu Saraswati civilisation.
Land of seven rivers. हम्म। अब तो बहुत लोग बोलने भी लग गए हैं। हम्म।
हाँ, and it's a very, it's a right thing to do because you see हमने for longest time in our you know, uh, learning years in school education हमने बार बार इसको इनफैक्ट यूपीएससी की प्रिपरेशन करने वाले बहुत सारे लोग डी एन झा की किताब उठाते हैं, रिपीटेड रेफरेंसेस इसी बात के होते हैं कि मोहनजोदाड़ो, हड़प्पन civilisation वही सबसे बड़ी साइट्स हैं। But of late you found out thanks to wonderful work done by people like B B Lal, Vasant Shinde and Indian archaeologist, जिन्होंने ढूंढा है कि भाई there are bigger mounds and bigger sites जहाँ पर which date around the same time as Harappan civilization और even older.
hmm. Older. Hmm.
So which, which is clearly telling of the fact कि जो Saraswati नदी का जो बेसन था was also a, you know a thriving civilization जिसके अंदर से आपको you know you won't have a big mound as big you know the biggest mound it is said Rakhigarhi Hisar Fatehabad region में।
हम्म। हम्म।
सो वो इतना बड़ा माउंड ऐसे तो होगा नहीं वहाँ पे। सी बहुत पुराना, यस।
और वो बहुत पुराना भी है, छः हजार साल। हम्म।
सो इतना पुराना माउंड आप लेकर आए, आपकी यू नो आप you were able to find, जो हिस्टोरिसिटी उसकी बहुत पुरानी है and at the same time it's उसका वास्ट एक्सटेंट है, टेलिंग ऑफ द फैक्ट के जो Saraswati civilisation का जो ड्रेन, जो Saraswati civilisation थी वो इसी ड्रेनेज बेसिन पे एग्जिस्ट किया करती थी and it was a thriving civilization.
hmm.
And hence like I say often के you know one of the first civilizations in the world were in this region. और ये बात बाहर वाले तो छोड़ो यार, हरियाणवी कितना मानते हैं इस बात को।
हाँ Haryana वालों को भी नहीं पता उतना।
और उसके पीछे आई बिलीव वो जैसे you know started a question with the same thing कि you know ऐसे Stereotypes बन गए हैं, ऐसी परसेप्शंस बनी हुई हैं थैंक्स टू मीडिया रिपोर्ट्स। सिर्फ फोकस इसी बात पे होता है कि भाई Haryana में भ्रूण हत्या हुई या Haryana के अंदर यू नो औरतों को प्रताड़ित किया जाता है, you know all those things, rather than you know telling those stories also. And in fact मुझे ऐसा लगता है कि हरियाणवी भी कोई लंबा चौड़ा बॉदर्ड नहीं है।
हम्म।
Haryana की थोड़ी टेंडेंसी भी, हरियाणवी की थोड़ी टेंडेंसी ऐसी है कि भाई वी आर मोर कंसर्न्ड और you know Haryanvis are more concerned with what their immediate neighbourhood is saying rather than what Delhi और बैंगलोर थिंक्स अबाउट देम और what Chennai thinks about them और what the world thinks about them.
hmm. हम्म।
ठीक है, there are of course many sensible people like you, people like <laughs> people, uh, you know, in journalism and literature, you know, people who are all over the world, uh, find it tough to, you know, uh, relate or find it tough to, uh, help people understand where they are coming from.
Thank you. <laughs>
Uh, क्योंकि
लेकिन उसमें ये है ना कि Haryana वालों का भी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो भी अपना जो इमेज बना है उसको चेंज करें, क्योंकि जैसे हम बाहर जाते हैं तो ये एक जैसे दिल्ली में ही आपने भी उस समय कॉलेज के समय देखा होगा कि यहाँ पे हरियाणवियों को थोड़ा कतराते थे लोग कि घर देने के लिए। आज भी बहुत लोग होंगे जो पूछते हैं कि कहाँ से हो, Haryana से, अच्छा, तो वो थोड़ा कतराते हैं कि, तो वो एक इमेज बन गई है उसको। अब हम ये नहीं कह सकते कि हमारे साथ ये भेदभाव हो रहा है।
<laughs> जाती हुई <laughs>
हाँ, तो वो एक एक परसेप्शन का कारण भी बनता है, उसके कारण भी हैं, तो उन कारणों में भी जाना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा और हमको मतलब इम्प्रूवमेंट तो करने की कोशिश करनी चाहिए।
हाँ हाँ, एब्सोल्युटली,
मतलब अंदर देखना ज़्यादा ज़रूरी है। और हमारे लोग अब जैसे बदलाव तो आ ही रहा है ना, अब स्पोर्ट्स में देखो पिछले दस साल में ही, पंद्रह साल में ही तो हुआ है ये बदलाव।
एब्सोल्युटली, हाँ। सो इनफैक्ट यही मतलब लाइक यू सेइंग ना कि ये जो परसेप्शंस बन गई है, इट्स हाई टाइम कि हम इन परसेप्शंस को काउंटर करने के लिए काम करें।
तो हम्म हम्म
एंड हरियाणवी ऐसा नहीं, I I postulate I write in the book कि जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, Haryana सेंचुरी टू मेक, क्योंकि फॉर द फर्स्ट टाइम Haryana के पास पैसा भी आ गया है, Haryana के पास एक्सपोजर भी आ गया है, लोग यू नो अलग अलग एवेन्यूज़ खुले हैं हरियाणवियों के लिए, मीडिया के अंदर हैं, you are having pageant winners coming out from Haryana, Kanishtha Dhankhar और यू नो अभी recently Manushi, and then you've got top world class wrestlers, you've got a younger like
Manushi हम्म। ए, क्या मतलब ये वोग पे आ रहे हैं भाई Haryana के छोरे, बताओ हैं नीरज चोपड़ा।
<laughs> Neeraj Chopra. So, so see, ये ये जो चेंज आया है Haryana का, ये बहुत अच्छा है एंड इसी तरह से धीरे धीरे करेक्शंस होंगी।
हम्म हम्म।
अब ये भी कौन सा, मेरे से भी पूछा गया था कि किताब लिख दी, Haryana वाले भी किताब लिखने लग गए। सो, ये
हाँ, तो इसमें मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जब आपने पुस्तक लिखी कि भाई क्या होता है कि आप जब लिखना चाहते हो तो उससे पहले ही आप अप्रोच भी करने लगते हो पब्लिशर्स को कि मैं इस पे लिख रहा हूँ, कोई इंटरेस्टेड है इसको छापने में। तो क्या वहाँ पे कुछ मुश्किलें आई कि Haryana पे लिख रहे यार कौन पढ़ेगा, Haryana वाले तो नहीं पढ़ेंगे।
हाँ, मतलब नहीं, डेफिनेटली, डेफिनेटली ये देख, मतलब ये बात तो सच्ची, ये जो ट्रबल था, ये जो चैलेंज था, ये आया था और अच्छे से फेस भी किया था।
<laughs>
I remember it clearly. In fact एक दिन तो वो खान मार्केट में भारी सन्स है, उसके बाहर मैं थोड़ा ऐसे फ्रस्ट्रेटेड सा था, मैं यार क्या दिक्कत है, क्योंकि मेल पर ही सारी बातें होती हैं। You send your, you tend to send a concept note, chapterization and, uh, people, मतलब it, it's a good thing अगर आप कुछ चैप्टर्स लिख कर भेज दो, so that the publisher has a greater और यू नो आइडिया कि कैन यू डू इट, और, uh, how are you writing, is your, is your writing, uh, simple enough और is your writing complicated enough.
hmm. हम्म।
हर किसी का अपना अपना लिखने का तरीका होता है और, uh, you know it's more on the publishers कि कौन सी चीज़ वो कितने अच्छे समझ पाते हैं और उनको ज़्यादा आइडिया होता है कि कौन सी चीज़ अच्छे से सेल हो पाएगी।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो अर्ली डेज, um, आई रिमेंबर, uh, सभी पब-, काफ़ी पब्लिशर्स को मैंने अप्रोच करना स्टार्ट किया था, uh, जिसके अंदर पहला क्वेश्चन यही आता था कि, uh, Haryana पर आप किताब लिख रहे हैं तो, uh, आपकी टारगेट ऑडियंस क्या है।
हम्म।
एंड, uh, उसी वजह से like I was telling you ना कि किताब, uh, के अंदर जो वर्ड लिमिट है वो वर्ड्स मैंने काफ़ी कम किए, काफ़ी इन्फॉर्मेशन काटी है। उस काटने के पीछे यही रीज़न था कि ये बुक सिर्फ, सिर्फ हरियाणवियों के लिए या सिर्फ Haryana के लिए नहीं है। ये book is in line what you know even the prime minister says के रीजनल लोकल हिस्ट्रीज आनी चाहिए।
हम्म।
एंड ये हर उस इंसान के लिए है जो Haryana के बारे में जानना चाहता है और हर एक हरियाणवी के लिए है जो अपनी आइडेंटिटी को, uh, यू नो बोल्डली प्रेजेंट करने में थोड़ा सा कतराता है। You know you ask people US Canada बैठे हुए, uh, एक सेंस होता है ना कि यहाँ पंजाब को हर कोई जानता है, Haryana को बहुत लोग नहीं जानते, या wrongful assumptions by many of them कि Haryana तो भाई पंजाब का, अ, छोटा भाई था या यू नो पुअरर कज़न।
हम्म। हम्म। अ, ये तो Haryana वाले खुद ही कहते हैं। जो मैं मतलब मेरे को तो इत-, मैं, मेरा तो मतलब इतना गुस्सा आता है कि आप लोग क्या बात कर रहे हो कि
हाँ, मतलब वो इनफैक्ट ये तो अभी, अ, अपना जो फार्मर्स मूवमेंट जब चल रहा था उस टाइम पे भी ऑन स्टेज भी इस तरह की बात करें तो गाने में है छोटा भाई हमारा, यू नो कह दियो, सो, सो ऑल दोज थिंग्स।
हम्म। गाने, गाने भी आए थे। हाँ। हाँ।
तो ये चैलेंज आया था कि Haryana के बारे में पढ़ेगा कौन, Haryana को जानने में कौन इंटरेस्टेड होगा। But this book essentially has been written very simply And very easy to read manner, and its target audience is anybody who wants to read और know about Haryana, and for every Haryanvi all across the world.
hmm.
Not, and it's not a very complicated English.
Hmm.
Uh, example could very well be my father who used to read back in, you know, तीस चालीस साल पहले अपनी कॉलेज यूनिवर्सिटी डेज के अंदर पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़े थे वो, तो ही रिमेंबर्स कि यार रात को नींद तभी आती थी जब इंडिया टुडे पढ़ते थे।
हम्म।
तो बस वो जीवन के अंदर जब you know when when reality hits he got back into work, तो उन्होंने बुक पढ़ी एंड बुक उन्होंने पहले बिल्कुल नहीं पढ़ी थी, जब प्रिंट होकर आ गई घर में तब उन्होंने किताब छेड़ी और उन्होंने अर्ली मतलब ये पढ़ा, अगले दिन सुबह ही बोला कि यार Arjun किताब तो तूने बड़ी अच्छी लिख रखी है, बड़ी सीधी सरल अंग्रेजी में लिख रखी है, क्योंकि उससे पहले उनको डर था कि यार Haryana <laughs> वो कहते कि, कि Haryana की किताब है तो हिंदी में भी, हिंदी में ज़्यादा सेल करेगी।
हम्म। हाँ। तेरा ज्ञानपीठ तो उड़े हो गया फिर। <laughs>
नहीं यार, इंग्लिश बहुत आसान है और इंग्लिश के अंदर वो there is nothing wrong with, देखो हमें हिंदी आनी चाहिए तो हिंदी पूछनी है तो हरियाणवी बोलो आप, ठीक। Other language that you should know of is English, क्योंकि जैसे हम यूपी की अलग हिंदी है, महाराष्ट्र में अलग ढंग से, गुजरात के अंदर अलग लहजे में बोलते, दिल्ली वाले अलग हिंदी बोल लेते हैं, तो Haryana वाले जो हिंदी बोलते हैं वो हरियाणवी है।
हम्म। हम्म।
तो आ, सभी के लिए है। एंड ये जो चैलेंज था उसके अंदर उसको काउंटर करने के लिए मैंने यही सारी बातें एक्सप्लेनेशंस दिया, but it was not an easy thing to do, convincing them, you know, and then the work, you know, went through multiple edits for the same reason, so that, um, you know, uh, it could be picked by Haryanvis, and then of course um, it becomes a readable, presentable text for everybody.
hmm. तो वो तो हम्म।
Information इतना ओवरलोड ना कर दूं ताकि किसी व्यक्ति को ऐसा लगे कि अरे बहुत ज़्यादा बात बता दी, ठीक। तो छोटे उसके अंदर ही मतलब मैं
तो इसका आउटलाइन क्या क्या है, आपने क्या क्या इसमें डाला है, क्या क्या कवर किया है? मेरे को पढ़नी है अभी, अ, आज ही मुझे मिली।
अच्छा लगा कवर, अच्छा लगा।
कवर तो बहुत अ, सुंदर है।
Uh, so the book starts with a foreword from, uh, thankfully, from Mr. Uh, Sanjeev Sanyal, the principal economic advisor and best-selling author.
Hmm.
Um, introduction part के अंदर I tell you about a little bit of historicity of Haryana, कि Haryana के Saraswati civilisation की भी तब बात करता हूँ।
ठीक है। हम्म।
इनफैक्ट इंडिया का जो नाम है uh, भारत, वो you know let me read this text.
भारत।
In fact this starts, you know, this is the first words that you will read in the book.
hmm.
Many modern day Indians think of Haryana as a relatively small state that derives disproportionate importance from its proximity to the national capital. There is a common impression, sadly shared even by some Haryanvis, that the state is just the outcome of the linguistic reorganization that led to it being carved out of East Punjab in 1966. In other words, it is assumed that Haryana does not have the deep cultural roots that give states like, say, Gujarat, Bengal, or Tamil Nadu a distinct identity. Therefore, it may come as a surprise to many, and I mean it, you know, many, that this small territory has not merely been a distinct region from the ancient times, but has provided Indian civilization with both a template and an indigenous name, Bharata.
Bharat.
So Bharat जो नाम है has come out of a tribe जो इन्हीं लैंड्स पे रहा करती थी।
हम्म।
सो You know forward आता है इंट्रोडक्शन के अंदर आई टॉक अबाउट जो you know historicity है मिडीवल टाइम्स के अंदर एंशिएंट टाइम्स के अंदर Haryana के क्या स्टेटस था।
हम्म।
Talk about you know Mahabharat talk about Haryana being the center of Indic civilization and then uh, you know in the medieval time it actually became the battleground of civilizations.
hmm.
And hmm,
हम्म उस पर मैं बात करूँगा। बस एक बार थोड़ा सा ये बता दो कि ये जो चैप्टर्स हैं इनमें एक एक लाइन में क्या क्या है?
hmm, yes. So the the, the book begins essentially from uh, close to 17th century, the later part of the 17th century, with the first rebellion, you know, uh, with with the not the first episode that I write about in the book is the Satnami's rebellion, which happened in South Haryana, Narnaul, against the Mughal Emperor Aurangzeb.
ठीक है। hmm.
So the first chapter is from you know that part to the third battle of Panipat.
Hmm.
Uh, then I talk the era of anarchy is uh, you know from 1761 to 1803 when the English East India, the East India Company finally got to control uh, got the control over these lands. Then from 1803 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक द फर्स्ट वॉर. चौथा चैप्टर है कॉल फॉर फ्रीडम। तो अठारह सौ सत्तावन में जब Haryana क्लब कर दिया था पंजाब रीजन के साथ, तब से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब आज़ादी मिली, तो उसके अंदर डिफरेंट एपिसोड्स हमारे Haryana के अंदर कौन कौन से लोग थे इंपॉर्टेंट जिन्होंने रोल प्ले किया, पॉलिटिक्स के बारे में बहुत लिखा गया है, सर छोटू राम के बारे में अच्छा सा डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि बताया गया है कि उनका क्या रोल था, क्योंकि आज का Haryana जानता नहीं है, we remember sir Chhotu Ram, but उन्होंने क्या, हाँ जो योगदान था उनका नहीं पता।
हम्म। हम्म। कहानियाँ नहीं पता हैं। हम्म।
और पॉइंट ये है, एंड ये <clears throat> कोर्स ऑफ रिसर्च के अंदर भी पता चला कि सर छोटू राम की जो कहानियाँ है ना वो किस्से बनकर लोग याद करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सर छोटू राम के बारे में लिखा गया इस चैप्टर में। पांचवा चैप्टर है स्क्रिप्टिंग द फ्यूचर, जो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक यू नो Haryana बनाने की जो लड़ाई थी उसके बारे में है।
हम्म।
एक कॉमन धारणा है कि
कि पंजाब अलग होना चाहता था और Haryana की कहानी उसमें गुम हो जाती है।
हाँ हाँ कि उसका गुम हो जाती है कि मतलब सबको लगता है कि पंजाब अलग होना चाहता था और you know Haryana तो बाई प्रोडक्ट है। Haryana बाई प्रोडक्ट नहीं था यार, Haryana के अंदर एक कंसिस्टेंट स्ट्रॉन्ग मूवमेंट चल रही थी कि भाई Haryana को आज़ाद होना है, Haryana को मतलब सेपरेट आइडेंटिटी बनाई, सेपरेट स्टेट बनाना है, क्योंकि Haryana के साथ बड़े तरीके की जातियाँ हो रही थी in terms of development parameters.
हम्म। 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 हम्म।
बहुत सारे लड़कों को नौकरियाँ नहीं मिला करती थी, कोई नए फैसिलिटीज़ नहीं आ रही थी, सो उस तरह की चीज़ें थी।
हम्म।
डिटेल में डिस्कस करेंगे of course.
हम्म।
Six chapter is the three Lals, जिसके अंदर uh, वो फेज़ है सिक्सटी सिक्स से लेकर यू नो नाइनटीन एट्टी तक का, जब तीन लाल्स Haryana के जो पॉपुलर हैं, देवी लाल uh, जिनको ताऊ देवीलाल नाम से याद जा, याद किया जाता है, Bansi Lal who is remembered as you know one of the early architects of the modern state of Haryana, and third of course is Bhajan Lal.
modern Haryana. hmm. हम्म।
तो इन तीनों के जो फॉर्चून्स थे, चौथे मनोहर लाल जी, मनोहर लाल खट्टर जी, चार चौथे लाल हैं वो।
चौथा मनोहर लाल। चार लाल हो गए अब। हम्म।
तो आ, अब ये जो ये फेज़ जो था तीन लाल्स का, वो, वो ख़त्म होता है नाइनटीन एट्टी के पास। इस यू नो तेरह चौदह साल का जो you know time है उस काल के अंदर
असली में तो उन्नीस सौ निन्यानवे में होता है, क्योंकि उसके बाद आप देखो तो सबसे बड़ी जो मेजोरिटी लेके आते हैं देवीलाल उन्नीस सौ छियासी पचासी छियासी में।
हाँ हाँ एट्टी नाइन नाइन्टी नाइन नहीं निन्यानवे बोलते गलती से।
हाँ?
तो वो एट्टी सेवन में
नहीं एटी फाइव एटी सिक्स में तो वो जीते थे सबसे बड़ी मेजोरिटी, पिचासी सीट लेके आए थे नब्बे में से शायद, है ना?
हाँ वो हाँ हाँ हाँ।
और फिर
वो था एट्टी सेवन वाला, वो नाइन्टी नाइन में नहीं था।
एट हाँ नहीं मैं कह रहा हूँ उन्नीस सौ निन्यानवे में लालों का ख़त्म होता है, तीन लालों का, क्योंकि फिर उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे आपके भजन लाल आ जाते हैं और छियानवे से निन्यानवे तक बंसी लाल।
हाँ वो उनको फिर बंसीलाल।
हम्म
राइट सो फ़ेज़ एक्चुअली ये जो सदी है, पिछली जो सदी है, उसके अंदर थ्री लाल्स का फ़ेज़ खत्म हो गया है, क्योंकि 2000 जब स्टार्ट हुआ था उस वक्त ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री बन गए थे।
हम्म हम्म चौटाला बन गए।
सो, तीन लाल्स का जो फ़ेज़ है वो वैसे तो पूरी सेंचुरी चलता है बट ये पार्ट वो है जिसके अंदर इनके जो फॉर्चून्स थे वो एकदम सही तरीके से क्लैश कर रहे थे।
हम्म।
देवीलाल भी अपना झगड़े के अंदर, क्योंकि Devilal was a very prominent voice जब Haryana को बनाने में। प्रोफेसर शेर सिंह, मूलचंद जैन और Devilal among many other people were few three prominent voices जो इन हाँ जो Haryana बनाने की बात कर रहे थे।
कांग्रेस में।
तो देवीलाल नेचुरली चाहते थे कि भाई जब Haryana बनाए तो पॉलिटिकल पावर भी उनके पास रहेगी। बट कांग्रेस के अंदर फिर बंसीलाल भी थे, बी डी शर्मा भी थे, भजन लाल भी उस टाइम पे कांग्रेस थे। फिर तीसरे जो प्लेयर आए इस पूरी गेम के अंदर वो भजन लाल थे। सो, इन तीनों के फॉर्चून इस फ़ेज़ के अंदर अच्छे खासे क्लैश होते हैं।
क्लैश होते रहे। हम्म।
फिर seven chapter is titled and rightly so Chaudhar, क्योंकि प्लेयर्स एस्टैब्लिश हो गए उस पिछले फ़ेज़ के अंदर।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद टर्फ वॉर स्टार्ट होती है कि Haryana के अंदर ना अगर you know I think you would agree कि एक तरह का ना वो जागीरदारी सा सिस्टम चल रहा है कि ये क्षेत्र उसका क्षेत्र है।
हम्म। हम्म।
अब सिरसा फतेहाबाद है चौटाला राज, वहाँ पे चौटालाओं का क्षेत्र है। Bhiwani वाली साइड बोले कि भाई बंसीलाल का एक टाइम पे बड़ा वो था, रुतबा था।
हम्म।
भजन लाल का एक रीजन हो गया, कभी नरवाना की साइड किसी और का, रोहतक की साइड हुड्डा साहब का गढ़, जो जीटी रोड बेल हो गई वो सारी सारी बीजेपी
गढ़ों का गढ़ है Haryana.
हाँ सो इस तरह की चीज़ है।
हम्म। तो ये चौधर की लड़ाई होती है, चौधर मतलब राज,
तो राज मतलब political power.
power,
So eighth chapter is rightly titled then rise and rise, क्योंकि एट्थ चैप्टर स्टार्ट होता है ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी के अंदर जैसे हम आते हैं तब से, तो 2000 से लेकर प्रेजेंट सिचुएशन को डिस्कस करता है ये चैप्टर।
rise and rise. हम्म। तो हमने चैप्टर्स के तो बात कर ली, हमने एंटिक्विटी पे भी बात कर ली, Haryana के जो रूट्स हैं वहाँ पे भी हम बिल्कुल शुरू से शुरुआत की। अब हम आते हैं कि एक तो आप क्रेडल मानते हैं इसको, जन्मस्थली जिसको कह सकते हैं भारतीय सभ्यता की। उसके बाद आती है कि ये इस civilisation का एक battlefield भी बन जाता है।
Yes.
रणभूमि भी बन जाती है।
Yes.
तो ये रणभूमि की कहानी जो है वो थोड़ी बताइए।
So like I said के Saraswati civilisation, फिर उसके बाद Saraswati civilisation से या Saraswati के बैंक्स पर जो हम Indic civilisation, धार्मिक civilisation, हिंदू civilisation के जो बेसिक और सबसे ज़्यादा फंडामेंटल यू नो टेक्स्ट हैं वो वेद हैं।
हम्म।
वेद Saraswati नदी के बेसिन पे लिखे गए। इसके बाद जो पहला एक बैटल हुआ है, जो धर्म और अधर्म की जो लड़ाई हुई है, जो सबसे यू नो हिंदू कॉन्शियसनेस में एक एक प्रोमिनेंट एपिक है, जिससे बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिलती हैं। आपने कुछ दिन पहले शो भी किया था महाभारत।
हम्म।
सो महाभारत यहाँ पर हुई। उसके बाद ये जो लैंड्स थे, you know this this settles the fact that it was the centre of Indic civilization.
Hmm.
But say six seven century के बाद पास यू नो राजा हर्षवर्धन राजा हर्षवर्धन थे जिनकी कैपिटल थानेसर थी, जो एक बिगड़ा रूप है शब्द स्थानेश्वर का।
हम्म।
तो ईश्वर, हाँ, ईश्वर का स्थान स्थानेश्वर बिगड़ कर बना थानेसर।
स्थानेश्वर। हम्म। इंटरेस्टिंग।
और वो राजा हर्षवर्धन वहाँ पर रूल किया करते थे before shifting his capital to Kannauj, जो गंगा बेसिन, गंगा प्लेन्स में।
Kannauj. हम्म।
Now right after this India के अंदर पहला यू नो धीरे धीरे invaders from the north west, Islamic invaders, Islamic invasion started. Of course बड़े स्ट्रिक्ट और बड़े सॉलिड डिफेंसेस बने हुए थे, अलग अलग फोर्ट्स थे नॉर्थ वेस्ट के अंदर जिनको अच्छे से प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे you know martial communities, warrior tribes लगे हुए थे।
हम्म। हम्म।
हाउएवर वो जैसे ही रास्ता खुलता है तो वो लड़ाई तो एक्चुअली दिल्ली की है ना, तो दिल्ली,
हम्म। और दिल्ली भी Haryana का ही हिस्सा रहा है।
हाँ दिल्ली भी फॉर लॉन्गेस्ट टाइम Haryana का हिस्सा रहा है कि उन्नीस सौ ग्यारह बारह के अंदर जब दिल्ली कैपिटल बनी थी उस टाइम पर Haryana के रीजन से ही सोनीपत से भी कुछ तहसील निकाली गई थी, मॉडर्न बनाई थी। तो ये कॉन्स्ट्रक्ट नया है, but Delhi as a city उस वक्त यू नो प्रोमिनेंट सेंटर बनने वाला था ड्यूरिंग मिडिवल टाइम्स के ना प्रोमिनेंट सेंटर था।
हम्म। हम्म।
तो जैसे सल्तनत है उसको हम दिल्ली सल्तनत याद करते हैं, तो लोधी हो गए, तुगलक हो गए, सब वहीं से, स्लेव डायनेस्टी सब वहीं से, तोमर थे क्योंकि उन्होंने ही कैपिटल सिटी को एस्टैब्लिश किया था।
उससे पहले तोमर थे। हम्म।
सो uh, जब ये सिटी, लड़ाई तो सिटी की है, लड़ाई तो दिल्ली तक और दिल्ली से पूरे देश पर कब्जा करने की है।
हम्म।
uh, और you know some historians and some commentators would want to say और यू नो मेंशन के एक्चुअली वो धर्म का एक जिहाद था कि भाई कन्वर्जेंस करवानी है।
हम्म।
In that line only, तो किसी को अगर दिल्ली पहुंचना था तो रास्ता क्या बनता था?
हम्म।
अगर आपको दिल्ली पहुंचना है नॉर्थ वेस्ट से अगर आप आ रहे हैं तो आप नेचुरली Haryana होकर जाएंगे।
हम्म।
एक रूट पड़ सकता है आपका सिरसा फतेहाबाद साइड से होके हुए, और दूसरा रास्ता पड़ता है जो आप अम्बाला की साइड से आते हैं। तो अम्बाला के साइड एक शहर है, यू नो पुराना नाम था, अब उसका नाम चेंज हो गया है, सरहिंद। तो हिंद का जो बॉर्डर है सरहिंद, सो वहाँ से अगर आप देखो, सो फॉर एग्जांपल पंजाब के अंदर है, पंजाब के अंदर अम्बाला से थोड़ा सा आगे उसी रीजन के अंदर लाई करता है।
हम्म हम्म हम्म। सरहिंद तो पंजाब में होगा ना अभी? हम्म। हम्म।
तो वही, हाँ, मतलब ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंस्ट्रक्ट है, जो टेरिटोरियल कंस्ट्रक्ट है, ये मॉडर्न है।
बॉर्डर पे। हम्म।
बैक देन कोई आ रहा होता था वो, हाँ, ये बॉर्डर तो नहीं हुआ करते थे ना।
हाँ, उसको ये थोड़ी पंजाब है, ये Haryana आ गया है। हाँ।
सो ये कंस्ट्रक्ट नए हैं, बट इससे पहले गढ़ों पे वही कि ये एक प्रोमिनेंट टाउन है, ये एक प्रोमिनेंट टाउन है, इस पे कब्जा पाना, उस पे कब्जा पाना, वैसे हुआ करता था। सो दो रास्ते हुए दिल्ली पहुंचने के लिए।
हम्म।
सो जो अम्बाला और हिसार दोनों जो रास्ते देखोगे, उन वो जो रास्ते दिल्ली तक पहुंच रहे हैं, वहाँ पर पहुंचने के लिए जो इतने भी टाउन्स आते हैं वो सारे के सारे प्रोमिनेंट बैटल ग्राउंड्स रहे हैं।
हम्म।
अम्बाला में युद्ध हुए हैं, शाहबाद में युद्ध हुए हैं, तरावड़ी में हुए हैं। इनफैक्ट पृथ्वीराज चौहान ने फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन जो बोलते हैं, उसके अंदर पृथ्वीराज चौहान जीते थे, सेकंड बैटल के अंदर वो हार गए थे। वो तराइन जो है वो एक्चुअली तरावड़ी है, और तरावड़ी करनाल के पास है।
हम्म।
करनाल से अगर आप कुरुक्षेत्र जाते हो तो तरावड़ी आता है, फिर नीलोखेड़ी आता है, या फिर you know vice versa. But Karnal से निकलते ही further towards Chandigarh, you know Tarawdi, हाँ, सो वहाँ पर लड़ाइयाँ हुई हैं।
हम्म। वो तरावड़ी तरायण है। हम्म।
फिर करनाल में, कुंजपुरा में बहुत लड़ाइयाँ हुई हैं। करनाल के अंदर इनफैक्ट ये जो नादिर शाह जो आया था पर्शियन, उसकी जो लड़ाई थी वो एक्चुअली करनाल में हुई। पानीपत के अंदर तीन बैटल्स हुई हैं, तीन battles which are in their own sense you know epochs defining, they separated epochs between them.
Defining battles. हम्म।
जब बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया in the first battle of Panipat, वो किससे बदल दी भाई? उससे पहले दिल्ली सल्तनत कर रही थी, उसके बाद आपके नॉर्थन रीजन के ऊपर मुगलों का राज स्टार्ट होता है।
हम्म।
And from there on Mughal you know उस बैटल में जीतने के बाद उसके बाद वो फर्दर एक्सपेंशन स्टार्ट करते हैं पूरे इंडिया में।
और असली जब शुरू होता है तो फिर अकबर की अ, लड़ाई होती
हाँ, फिर जो असला स्टार्ट होता है वो उसके बीस साल, 1526 is the first battle, 1556 is the second battle, जिसके अंदर एमो से लड़े थे, ठीक है, तो वो भी रियाड़ी वाला।
उस, तो वो भी हरियाणवी से ही लड़े थे। <laughs> हाँ।
सो आइडिया यही है कि you know ये जो रीजन है वो from being centre of Indic civilization started becoming the battleground of civilizations.
हम्म।
And defining moment I think is the third battle of Panipat, जो मराठों और यू नो मुगल से।
उतना वो तो उतना नहीं माना जा सकता।
हाँ, बट इट,
अ, मतलब ज़्यादा उसको महत्व देते हैं पर उतना अगर आप पुस्तक पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि उस थर्ड बैटल पानीपत के बाद भी मराठाओं ने विद इन टेन ईयर्स दस बीस साल में उन्हों- उन्होंने उतना ही अपना जो रुतबा था वो उतना पा लिया था।
Yes, so I mention the same thing in the book कि सत्रह सौ इकसठ के युद्ध में I do not detail 1761 battle because उसके बारे में बहुत सारा लिखा जा चुका है, बट ये बात भी सर्टन है कि उसके दस साल बाद Marathas were back here and in fact you know Mughal king को थ्रोन पे पहुंचाने में uh, मराठों का ही रोल था उसके बाद।
hmm. हम्म। हम्म।
So Marathas were the ones जिन्होंने अच्छे खासे इसको you know they they brought uh, you know the Mughal king back into back onto the throne and consequently they became uh, you know big court players uh, in Delhi.
hmm.
So बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। And right after that and उसी के बाद से ना यू सी मराठों का एंट्री हो गई Haryana के अंदर।
हम्म।
सो ये वाला पार्ट भी I you know discuss in the book essentially. ये जो फर्स्ट और सेकंड चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर के I am trying to establish different players who became very important and prominent in this discussion of Haryana in you know in the close of before you know the East India Company uh, established its हाँ जो पहले चैप्टर के अंदर प्लेयर्स एस्टैब्लिश करें, दूसरे बैटल दूसरे चैप्टर के अंदर जो प्लेयर्स की आपस में लड़ाई थी, जो गुत्थम गुत्था थी, वो एक्सप्लेन हुई है।
अंग्रेजों के आने से पहले लड़ाई है। ठीक।
Very interesting you know phase. In fact खुद भी मेरे को पढ़ने में पहले तो you know when you take on the research project आपको इतना सारा इन्फॉर्मेशन लोड होता है।
जानने को मिल नया चीज़ें पता चलती हैं।
हाँ हाँ, पहले तो देखो एक तो first phase is when you start liking it के एंजॉइंग इट के क्या क्या हो रहा है, then you start making those analysis कि यार हो क्या रहा है, कि क्यों ऐसा इतना ट्रबल्ड पार्ट कैसे है कि you got some very powerful players but still there is an era of anarchy in the region um, until you know finally the British came in and and British ने जब you know when the East when the company acquired these territories, उनके लिए भी कोई बड़ा आसान चीज़ नहीं थी।
हम्म। hmm. हम्म।
कंपनी के बाद भी और कंपनी के लिए भी बड़ा मुश्किल था क्योंकि हरियाणवी अलग अलग जो छोटी छोटी सल्तनतें थी या जो चौधरी थे, आपस में झगड़े बहुत चले हैं, उन्होंने भी आसान नहीं बनाया था।
हम्म।
They were always you know in the mode of rebellion and जो ये विद्रोह थे that define from 1803 to 1857, but that is when uh, modern institutions, modern structures slowly start, uh, started to, you know, take shape or take, uh, you know, establish themselves in Haryana.
hmm. तो ये अ, आते आते फिर आखिरी में जब अ, जब मुग़लों का शासन अ, एक तरीके से कह सकते हैं कि टूटना शुरू हुआ असलियत में, वो Aurangzeb के समय, अ, तो उस जो रेबेलियन था वो भी Haryana से बहुत चला, तो उसकी कहानी थोड़ा बताइए।
Mm-hmm. Yes. हाँ, so What had happened was कि Aurangzeb, you know, in the second half of his tenure as uh, the Mughal emperor, uh, he had started, you know, losing ground a bit for thousand reasons, of course. But one very, you know, one very important reason, of course, is कि दिल्ली जो उस वक्त you know एक प्रोमिनेंट सेंटर है उसके आसपास के जो टेरिटरीज हैं उसके अंदर रिबेलियन स्टार्ट हो गए थे।
हम्म।
तो ब्रज क्षेत्र के अंदर जाट शुरू हुए विद्रोह करने के लिए। सिख भी आ गए थे, सिखों ने भी विद्रोह स्टार्ट किया। Then there were you know other players, Rohile भी थे, गुज्जर भी थे। एंड एक in fact the book starts with with the Satnami rebellion. जो Satnami Rebellion है, एक ना कम्युनिटी हुआ करती थी, उसके कुछ यू नो सेंटर्स या अभी भी मौजूद हैं, which I was able to find through thanks to Google search.
ये क्या है?
But ये था कि ईश्वरदास नागर और जादूनाथ सरकार जी ने इसके बारे में लिखा हुआ है अच्छे से कि एक कम्युनिटी थी सतनामीज नाम की, जिनको साध भी बोला जाता था एंड या मुंडियाज बोला करता, बिकॉज वो अपने आईब्रोज, हेयर, मतलब कोई फेशियल हेयर नहीं हुआ करता था।
हम्म। अच्छा।
एंड फेशियल हेयर ना हो तो आज तो सब फैंसी दाढ़ी रखते हैं, बट uh, <laughs> मैं तुम्हारी कर रहा था यार।
हम्म। अपनी तारीफ खुद ही।
<laughs> सो फेशियल हेयर वगैरह कुछ हुआ नहीं करता था।
हम्म।
एंड एंड ऑफ कोर्स मतलब दे वुड लुक पेक्यूलियर ना, मतलब यू वोंट फाइंड पीपल के गंजे भी हैं, आईब्रोज भी शेव्ड हैं, दाढ़ी मूछ नहीं।
हम्म।
एंड वो जो कम्युनिटी थी, उस कम्युनिटी के किसी एक व्यक्ति को एक सोल्जर जो प्यादे ने लठ मार दिया, ठीक।
हम्म।
तो मैंने लठ शब्द अच्छे से यूज़ किया है <laughs> रिमाइंड कराने के लिए कि Haryana कि भाई Haryana वालों को कि भाई कोई नया मतलब एक्सपेरिमेंटेशन नहीं है, <laughs> पहले भी
तो ये यो लठ गाड़ दिया उड़े थे यार है के?
तो नहीं लठ उससे भी पुराना है, लठ बाजते रहे इनके।
हाँ।
सो लठ बाज गए। फिर as a consequence this guy you know उसने सारे सतनामियों को इकट्ठा किया और सारे सतनामियों ने इकट्ठा होकर नारनौल के अंदर, Narnaul back then was a prominent, and Narnaul for the long time, for for longest time has been a prominent administrative centre in the medieval ages.
हम्म। हम्म।
So वहाँ पर जो हेडक्वार्टर था, वहाँ पर uh, जो यू नो जो गवर्नेंस सिस्टम था, जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, वहाँ पे जाकर उनको अटैक किया और uh, सबको तोड़ फाड़ के कब्जा अपने हाथ में कर लिया।
हम्म।
अब कहते हैं कि इस बीच इनके बीच में एक यू नो माता देवी या फिर एक एक लेडी आई जिन्होंने इन सबको एक कॉन्फिडेंस दिया कि वो बोलते हैं ना कि एक मरेगा के हज़ारों पैदा हो जाएंगे, और एक विश्वास सा जता दिया कि भाई अब तुम्हें कोई हरा नहीं सकता, मतलब बस तुम आगे बढ़ो और जीत जाओ।
हम्म। हम्म हम्म।
मतलब वो जो कॉन्फिडेंस था जो सतनामियों को, मुंडियास को, साज को जो आया, उस कॉन्फिडेंस ने आसपास के जो भी लोग थे जो उस वक्त यू नो उस गवर्नेंस से या उस वक्त जो राज था उससे परेशान थे, वो सब लोग इकट्ठे हो गए और नारनौल कब्जा किया और धीरे धीरे आसपास उस पूरे रीजन से मुगल कंट्रोल हटा दिया।
हम्म। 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 हम्म।
So much so that confidence इतना था, so much so that they decided that they would wage war against the Mughal emperor.
Hmm.
Now it's a very powerful story and very inspiring कि one battle, you know, one, one, one small fight could escalate to a level कि we will dethrone the Mughal emperor.
Hmm.
A remarkable thing in its own sense for thousand reasons. Um, and Satnami started moving towards Delhi.
अच्छा, कितना रहे होंगे?
Then another, यार दो एक हज़ार के पास, हाँ हज़ारों में थे।
थोड़े बहुत ही होंगे वो तो, हजारों में।
तो पहले युद्ध पैसे लाखों के थोड़ी हुआ करते। इंडियन आर्मी आज इतनी पावरफुल इंस्टीट्यूशन है, बैक देन हाँ
हम्म। नहीं, उस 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 हिसाब से वो भी प्रोफेशनल वॉर, डिक्लेयर्ड वॉर नहीं था ना, तो आप दो तीन हजार लोग जाके भी काफी नुकसान पहुंचा सकते थे।
हाँ yes yes and then it was sort of a rebellion and rebellion took a proportion कि भाई बस मुगल राज को हटाना है और यू नो वो जिसको बोलते हैं ये जिंदा पीर Aurangzeb को तख्त से हटाना है।
hmm.
एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हुई थी इसी टाइम पे कि इनकी जो सक्सेस स्टोरी थी वो इतने ज़्यादा टेल्स बनानी स्टार्ट कर गई, या फिर यू नो वो those glory tales, those you know एक रूमर स्प्रेड होने के इनको कोई हरा ही नहीं सकता।
हम्म।
सो मच सो दैट कि the Mughal army was demotivated, उनमें कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा था लड़ने का, इतना खौफ पैदा कर दिया था। एंड उस बीच Aurangzeb ने अपने हाथों से लिखकर कोई यू नो मैसेज या कोई तकिया कुछ भी लिखकर उनके मुगल मुगल बैनर्स पे लगाया, बांधा, जिस वजह से एक मुगल आर्मी को भी कॉन्फिडेंस दिया गया एंड कि आप बैटल ग्राउंड पे जाओ।
हम्म। हम्म।
So in, in its own sense, it was a battle between dharma and adharma. It was a battle between, uh, again, you know, different thought processor, different religions.
Hmm.
And as a consequence, मतलब उसके बाद युद्ध हुआ एंड युद्ध के अंदर सतनामी यू नो जीत नहीं पाए।
हम्म। हम्म।
बट ये है कि यू नो बड़ी इंटरेस्टिंग और इंस्पायरिंग स्टोरी थी और उसी से ही ये बुक, मतलब इसी स्टोरी से uh, शुरू होती है।
शुरू होती है।
सो uh, यही है मतलब मिडीवल एज के अंदर।
हाँ।
And you know since we are also talking about medieval times, it is you know important I make a mention of कि मिडीवल टाइम्स के अंदर ना ये for some reason I don't know you know Reason when we start having this conversation हम बड़े अच्छे से ढूंढ भी पाएंगे कि भाई रीजंस क्या हैं, बट uh, बड़ी अच्छे से ना हम we we have sidelined sidelined a certain portion of our history as a you know as a matter of convenience.
हम्म।
For example, जैसा मैं स्थानेश्वर का बताया ना कि नाम बिगड़ कर थानेसर पड़ा था,
हम्म। Bhiwani का भी ऐसा ही हुआ, तो गुड़गांव गुरुग्राम से, तो मतलब ये तो Haryana का एक चरित्र सा बन गया है शायद कि सारे ही कह, जैसे सोनीपत सोनप्रस्थ था, पानीपत, प्राणप्रस्थ।
गुरुग्राम। सो हाँ, सोनप्रस्थ था। सो ये जो एंटिक्विटीज वाला लैंड है ना, तो मैं ये जैसे जो स्थानेश्वर वाली बात बता रहा था, स्थानेश्वर के अंदर भी medieval documents make a mention of कि इतना प्रोमिनेंट सेंटर हो गया था एंड इतना you know religious उसकी सिग्निफिकेंस इतनी थी, in order to crush the you know the the Hindus और you know the उनको लिखा इसे idol idol worshippers in the sense कि वहाँ पर जाकर उस मंदिर को ख़त्म किया जाए।
hmm.
और जो
तो वहाँ पे काफ़ी बड़ा मंदिर था उस समय।
हाँ हाँ काफ़ी बड़े मंदिर थे। और you know सो कुरुक्षेत्र या Thanesar has not been you know recent idea, बहुत
और कुरुक्षेत्र भी आप कह रहे थे बहुत बड़ा क्षेत्र है, नाम।
हाँ मतलब वही कि पूरा नाम बहुत बड़ा है, क्षेत्र बहुत बड़ा है, और कुरुक्षेत्र सिटी और टाउन का तो मॉडर्न कंस्ट्रक्ट है, बट द आइडिया ऑफ स्थानेश्वर और द आइडिया ऑफ थानेसर और the idea of being a prominent centre of gods, ये बहुत पुराना है। एंड मिडिवल टाइम्स के अंदर इसके ऊपर इस तरह के ऑनस्लॉट्स हुए थे।
हम्म।
Uh, in, I make a mention of this in the book also कि you know I read in Persian documents जिनका ट्रांसलेशंस अवेलेबल हैं एलियट एंड डॉसन के, क्वाइट पॉपुलर वंस, uh, जिसके अंदर इस बात को uh, अच्छे से लिखा गया है कि कैसे you know मंदिर तोड़ा गया था, आइडल को उठाकर you know trampled under foot.
अच्छा।
तो इस तरह के बड़े किस्से हुए हैं। And of course you know thinking back के ऐसी चीज़ हो सकती है because Haryana had become a battleground of civilizations.
hmm. तो उस पे अभी भी अ, ऐसा स्थान है, माना जाता है कि वहाँ पे मंदिर है या उसका ऐसा स्थान है कि ये धर्म स्थली है?
Of course यार, कुरुक्षेत्र के अंदर शक्तिपीठ है माँ भद्रकाली का, तो जो शक्ति आसना के साथ यू नो माँ शक्ति के साथ जितने भी अलग अलग शक्तिपीठ बने हुए हैं उसके अंदर कुरुक्षेत्र का एक मंदिर भी उसी थॉट प्रोसेस से बना हुआ है।
हम्म।
सो ऑफ कोर्स पूजा भी वैसी ही होती है महाभारत के अंदर।
लेकिन शायद जो वो स्थान था अ, मध्यकालीन भारत में, वो आज उस, उस वो स्थान नहीं है धर्म नगरी के हिसाब से देखा जाए तो।
हम्म यार
कुरुक्षेत्र का नहीं कह रहा मैं, थानेसर की।
थानेसर का भी नहीं, सो रीजन सेम ही है, पर दूसरा एक खास बात है इस सभ्यता की एंड इस रीजन की भी कि every time someone you know anybody pushes the num, they come back stronger.
हम्म। Hmm.
This is very well, you know, could very well be said about in recent times also. कि जैसे यू नो नीरज चोपड़ा की बात कर रहे थे ना, कि नीरज चोपड़ा ने भी एक इंटरव्यू के अंदर बड़ा कहा था कि सक्सेस का कारण क्या है, तो वही जिद्दी हैं लोग। तो अगर जिद्दी हैं, अगर इतना विल पावर, इतने स्ट्रॉन्ग विल्ड लोग हैं, वो ऐसा तो है नहीं है कि यू नो कल, कल के जवाक बड़े हुए हैं। वो एक हिस्ट्री है, एक ट्रेडिशन है जिसके अंदर ये बात घर करी हुई है हरियाणवियों के अंदर कि भाई जो हम करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। हमें बस, आपको बस एक्सपोजर देने की ज़रूरत है, हमें थोड़ा एक एवेन्यूज़ दिखाने की ज़रूरत है, देखना कि पूरे सेना की तरह लग जाएंगे। Be it you know modern times के ना ब्यूरोक्रेसी के अंदर देखो 2015, 16, 14, 15, 16, 17, अ, हरियाणवी कितने हरियाणवी पेपर क्लियर कर रहे हैं। And 20-30 years ago it was,
नहीं, अब तो सब जगह ही आई आई टी इसमें भी, जेई में और आईएएस एग्जाम्स में, तो ये तो है ही।
hmm, 30 years ago it was a rare imagination, you know, moonshot लगा करता ना कोई हरियाणवी इतना आगे पहुंच जाए।
बिल्कुल। हाँ, वो तो है कि Haryana ने अनलाइक पंजाब, अ, मैं ये कहूँगा कि लोगों ने काफ़ी जोर दिया है अपने बच्चों को पढ़ाने में, तो एजुकेशन पे बहुत जोर दिया।
हम्म,
चाहे आप बेशक आप कितना ही गरीब हो, वो सोचता है कि मैं अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाऊँ। और एक जो कल्चर है जो पंजाब में कि बाहर भेजने का, चाहे कोई भी जॉब करो, अ, वो पढ़ाने का उतना नहीं है, कनेक्शंस का शायद ज़्यादा हो गया है।
हम्म। See, Punjab lost the plot somewhere, और Haryana,
वो तो वेल डॉक्यूमेंटेड है, like the whole period after eighties they completely lost the plot.
Haryana absolutely, but, uh, Haryana on, uh, on the other hand, uh, prospered, and not because ऐसा नहीं है कि भाई सरकारों ने बड़ा कुछ दिया, ये मतलब दिल्ली बड़ा कुछ दे रही थी,
हाँ नहीं, सरकार तो सारी एक जैसी ही रही है।
हरियाणवियों ने पूरा क्या कहना ना आंगा लाया कि जो इसको जो अपॉर्चुनिटी मिल गई, जिसको जो एक ओपनिंग दिख गई कि मैं यहाँ पर घुसकर अच्छा कुछ कर सकता हूँ, वो घुस गया और उसने अपना जीन जान झोंक दिया।
हम्म।
मतलब, अ, अ, वैसे don't mind me saying this, you wanted to do podcast, I remember having these conversations with you, you decided, and one sudden day ऐसा ही हुआ था for all the viewers also <laughs> कि वन डे ऐसा हुआ कि, अ, हम बहुत बार बात कर रहे हैं, हाँ यार कुछ करेंगे, कुछ करूँगा, अभी करना है, प्लानिंग चल रही है, and then all of a sudden करना है तो कर दिया।
नहीं, ये तो दो साल से।
हाँ, सो मतलब आइडिया था, and then consistently you thought about it, and then you wanted to do it, and here we are.
हम्म।
मतलब आप फोन कॉन्वर्सेशन से we come to, uh, you know in your studio talking on camera in a fine setup.
hmm.
So this is telling of the fact कि you, much like many other Haryanvis, we are very passionate and strong-willed people. And जब हम डिसाइड करते हैं कुछ करना है, जी जान पूरा झकझोर दे के लगा देते हैं।
ये ये ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी कभी कभी मारता है। अभी देखो एक साल से बैठे हैं यहाँ पे बॉर्डरों पे, हैं, ये नहीं सोचा था अगले सरकार ने दबा देंगे, तो वो एक और कॉन्फिडेंस है कि हमको कौन वो रोक सकता है।
<laughs> वो देखो, वो इसके वन that's हाँ, वो और मैटर भी ना वो बहुत ज़्यादा पॉलिटिसाइज्ड है।
हम्म।
And when and often it has happened कि भाई you know when politics intrudes into you know social issues और सोशल मैटर्स तो जनरली नाश होता है। आप खाप्स जब से पॉलिटिसाइज होना,
हम्म। खाप का, अ, मैं पूछना चाहूँगा, अभी जैसे मध्यकालीन भारत की बात हो रही थी और बैटल ग्राउंड जो बना, अब ये तो बात करते हैं कि ये लड़ा, उससे ये युद्ध हुआ, first battle, second battle, third battle of Panipat.
हम्म, हम्म,
इसमें लोगों को, जो Haryana के लोग थे, आसपास के रहने वाले थे, उनका कितना, उतनी भागीदारी कितनी थी? जैसे खापों का बहुत, अ, आता है, तो खापों की क्या भागीदारी थी उसमें, क्या रोल था उन लड़ाइयों में?
हम्म, हम्म। So one I first complete the point कि खाप्स जब से पॉलिटिसाइज होने स्टार्ट हुए हैं तब से, अ, खाप्स के भी कुछ डिसीजंस और कुछ बातें वगैरह में चेंज आना स्टार्ट हुआ है।
हम्म।
However, uh, you know, addressing your question on Khaps, see Haryana के अंदर ना, अ, एटीन सेंचुरी से पहले, अ, एक जो हमारा सोशल ऑर्गेनाइजेशन था या सोशल सेटअप था बड़ा डिफरेंट था।
हम्म।
जाट थे, गुज्जर थे, ब्राह्मण थे, बनिए थे। एंड बनिए, इनफैक्ट बनियों के बारे में जो, अ, अग्रोहा है जगह, a very prominent old merchant, uh, you know, trade, uh, trading town, uh, वहाँ के कहा जाता है कि महाराज अग्रसेन वहीं के थे और महाराजा अग्रसेन से अठारह अग्रवाल गोत्र निकले थे।
हम्म।
So there are other Baniyas are Agarwal Baniyas और नॉन अग्रवाल बनियाज। सो जो अग्रवाल बनिए हैं they find origin on in those lands, in this land Haryana.
बिल्कुल मानते भी हैं वो।
नाउ, अपार्ट फ्रॉम दैट, uh, रांगड़ हुआ करते थे, Rajput हुआ करते, रांगड़ हुआ करते थे। रांगड़ वर द वन जो मुस्लिम Rajput थे।
हम्म।
Then of course there were Mulla Jats also. Uh, so ये एक अलग, मतलब मॉडर्न टाइम्स के अंदर it's very tough to imagine कि करनाल के अंदर एक टाइम पर जिनका राज हुआ करता था वो एक्चुअली मुसलमान ज़्यादा थे या रांगड़ हुआ करते थे। In fact I have written about this somewhere in the book also कि the first, uh, prime minister of Pakistan was from Karnal, uh, Liaquat Ali Khan.
हम्म।
Uh, उनकी ओरिजिन्स करनाल से। सो 1947 से पहले एंड एटीन सेंचुरी से पहले भी Haryana का जो सोशल स्ट्रक्चर था, वो जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन बहुत अलग थी। बट गांव देहात के अंदर जाट, गुज्जर, रांगड़, अम, यही लोग प्रोमिनेंट हुआ करते थे। जो मोटा मोटी, मतलब ऑफकोर्स कोई भी एक छोटा, अ, ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर आपको बनिए भी चाहिए होंगे, उसके अंदर आपको ब्राह्मण भी चाहिए होंगे आपके प्रोफेशन के हिसाब से।
हम्म।
बट और छोटी कम्युनिटीज़ हुआ करती थी, छोटे गांव हुआ करते थे, गांव के छोटे छोटे मुद्दों पर बहसा बहसी लड़ाइयाँ हुआ करती थी। तो एक गोत का जो एक गोत हुआ वो किसी और गांव में चला गया या फिर किसी और गांव में चला गया, उसके पीछे यूजुअली इस तरह की टर्मॉइल्स, इस तरह के बैटल्स या इस तरह की बहसा बहसी हुआ करती थी।
हम्म।
As a consequence of all that हमारे पास अलग अलग गांव हुआ करते थे। इन गांव का हर एक बैटल्स के अंदर या पूरे थ्रू आउट civilisation कुछ ना कुछ रोल रहा है।
हम्म।
इनके अंदर मोटा मोटी कोई बहुत ज़्यादा इंट्रूजन नहीं हुआ करती थी। रेवेन्यू स्ट्रक्चर इस तरह का था कि मुकदम के हाथ में हुआ करता था कि भाई आप टैक्सेस वगैरह दे दो एंड you will be मोटा मोटी freed from any other any big you know onslaughts from the ruling power.
Hmm.
How and जो लोकल मुद्दे थे उनके वो सारे के सारे एक बड़ा ही नायाब इंस्टीट्यूशन है खाप, वो you know उसी के अंदर डील हो जाया करती रही चीज़ें।
हम्म।
अब खाप्स एज एन इंस्टीट्यूशन वो सिर्फ सोशल या you know social judicial काम भी करा करती थी और सोशल बॉडी, सोशल ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करा करती थी, जिसके अंदर समाज से रिलेटेड जो भी मुद्दे थे वो बड़े खुले में, बड़े ओपन डिस्कशन और डिबेट के साथ वो मैटर डिस्कस किए जाते थे और फैसला किया जाता था।
हम्म। हम्म।
अब वो दौर कुछ और था, वो समय वो था जब आदमी मोटा मोटी ज़्यादा सच्चा हुआ करता था।
हम्म।
आदमी के लिए उसके वैल्यू सिस्टम ज़्यादा इंपॉर्टेंट था then you know पीसे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट मूल हुआ करता था।
हम्म।
तो ये वो दौर था। अब उसके अंदर और समाज के अंदर ना people won't very quickly you know perjury नहीं करा करते थे। कोई सामने अब चार लोगों के बीच में खड़े हो गए और आज तो you know courts के अंदर तो you know you not वो झूठ बोल दिया, अब फिर ऑपोजिशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये प्रूव करना कि भाई उसने झूठ बोला या नहीं बोला।
झूठ।
सो, उस तरह की चीज़ें आज के समय में उस टाइम पे नहीं हो सकती थी, वक्त भी कुछ और था, लोग कुछ और तरह के थे।
हम्म। हम्म।
और खाप एक क्योंकि सोशल इंस्टीट्यूशन है, किसी ने कुछ क्लेम किया तो एक क्लेम हुआ, एक काउंटर क्लेम हुआ, आपस में डिस्कस करो, लोग सारे बैठे हैं सामने, बताओ क्या बात है, इसके अंदर मैटर रिजॉल्व हुआ करते थे।
हम्म।
खाप्स का मिडीवल टाइम के अंदर भी बैटल्स के अंदर, लड़ाइयों के अंदर भी अच्छा खासा रोल रहा है।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल एक कहानी आती है कलानौर से कि कलानौर, हाँ, तो कलानौर के एक राजा हुआ करते थे, if I remember all of this correctly, कि मुराद अली, नवाब मुराद अली और समथिंग लाइक that.
हम्म। रोहतक। हम्म।
एक प्रथा सी थी कि कोई भी नई दुल्हन या नया नवदंपत्ति अगर जाता था तो he would have to spend a night उसकी हवेली में, इस तरह की कोई बात आती है। और फिर एक खाप को, मतलब वो जींद साइड से कहते हैं कि आ रही थी बारात, तो खाप को पता चला लड़की नाट गई। फिर फॉर your views नाट के मतलब मना कर गई। <laughs> तो and of course it was a very demeaning and a very यार मतलब सोचा भी नहीं जा सकता ना क्या क्या समय था, क्या सोचो थोड़ा कैसी बात थी।
ट्रेडिशन ब्रो ब्रेक कर दिया।
एनी केस, फिर खाप ने डिसाइड किया कि भाई ये गलत है और इसको रोकना पड़ेगा। सो खाप इकट्ठी हुई, खापों ने युद्ध किया, उसको हराया and brought back honour to a lot of you know women in the region and society in the region. So खाप का इन्वॉल्वमेंट आपके सोशल इंस्टीट्यूशन की तरह, आपके जुडिशल इंस्टीट्यूशन की तरह and in many ways defences के तौर पर भी रहा है।
हम्म।
और खाप के अंदर ना आपका एस्केलेशन जो होता है इस वजह से नहीं होता कि मतलब आपने डिग्री पास कर ली, वो आपकी विजडम के बेसिस पे होता है।
हम्म।
कितना समाज आपको मानता है, कितना आपकी इज्जत करते हैं, कितना आपका आपके पक्षदार बनते हैं, कितना जानते हैं, कितना आपकी सूझबूझ को रिस्पेक्ट करते हैं।
हम्म।
और ये वे, और ये दौर वो नहीं है कि मोबाइल फ़ोन पे you know you could be, कोई चुनाव नहीं होते।
कोई चुनाव भी नहीं होते उसके लिए। It's not a popularity contest.
हाँ, it's not, and you can not be sending some disinformation और मिस इन्फॉर्मेशन। ये यू नो उसके अंदर तो ये है कि भाई समाज जिस व्यक्ति की इज्जत करता है, जैसे चौधरी बोलते हैं ना, चौधरी वो चौधरी मैं नहीं बोल सकता, मैं चौधरी हूँ, <laughs> मैं चौधरी बनाएगा कोई, गांव वाले सोचेंगे कि भाई चौधरी बनना है वो बनेगा। अ, और यू नो अदर आई बस पूछा ना यार आजकल।
आजकल तो सारे चौधरी हो रहे हैं।
फिर, इन एनी केस, तो खाप्स के अंदर ये जो
नहीं, मैं ये तो आपने बताया भाई रेजिस्टेंस तो एक एक सोशल लेवल पे तो है, लेकिन कोई बड़ी लड़ाइयों में भी रहा है क्या खाप का दखल?
यार खाप के अंदर ना, अब इसको उस तरह से इमेजिन करो ना कि you you understand what a khap is.
Hmm.
Khap would not go out के भाई we are waging war against the Mughal emperor, ठीक है।
हम्म।
खाप का कैसे काम होगा? खाप लोग बड़े बूढ़े बैठे डिसाइड किया कि भाई ये गलत काम हो रहा है, इसके अगेंस्ट आवाज़ उठानी है। अब उस आवाज़ उठाने के लिए अगर आपको, अ, मोर्चा करने पड़े या आपको तलवार उठानी पड़े, ठीक है, या बंदूक उठानी पड़े, आप करते थे। And like you said, it was not a popularity you know contest. One जो खाप लीडर ने कोई बात बोली है वो बात चुपचाप बस फॉलो हुई है, उसके अंदर ये नहीं हुआ कि उसने एक्चुअली उस दिन ऐसा बोला था, ना उसको चाहिए ना आपको चाहिए।
हम्म।
उस आदमी का पेटा इसी बात पे बढ़ जाया करता कि भाई समाज उसकी इतनी इज्जत करता है। And you know why I say so, because दौर कुछ और था, वक्त कुछ और था। हमारे लिए स्टैंडर्ड्स ये नहीं हुआ करते थे कि इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे लाइक कितने आए हैं, ठीक।
हम्म।
स्टैंडर्ड्स वो हुआ करते थे कि आसपास के लोग सच्चे मन से कितनी इज्जत करते हैं। And those are the principles and moral values I think modern Haryanvi should also aspire for.
हम्म।
For example, Neeraj Chopra at a certain point, you know, takes pride and is very happy about the fact कि वो लोग उससे इज्जत दे रहे हैं।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि you know he would try hard to ensure कि वो किसी का दिल ना दुखाए, किसी को बुरा ना लगे या किसी को ऐसा ना लगे कि भाई वो बदल गया। तो ये जो आइडियल्स हैं ना, जो पुराने आइडियल्स हुआ करते थे, मैं तो कई मायने में मानता हूँ Haryana के अंदर ही बच रहे हैं ये।
हम्म।
आ, कहीं और भी बच रहे हो तो बहुत अच्छा लगेगा मेरे को सुनने में, कोई you know कोई साथी संगी बताए, आ, बहुत अच्छा लगेगा सुनने में।
हम्म।
बट रिगार्डलेस Haryana के अंदर ये कुछ आइडियल्स बचे हैं और ये आइडियल्स वो हैं जो बचाने चाहिए।
हम्म।
सच्चा आदमी है वो आदमी की इज्जत अगर वो ज़ुबान की कीमत की ही इज्जत हुआ करती थी, वो चीज़ अगर कंटिन्यू रहेगी तो अच्छा है, Haryana भी बचा रहेगा, संस्कृति बची रहेगी, सभ्यता बची रहेगी, एंड लोगों के बीच में प्यार बना रहेगा।
हम्म। What a patriarchal person you are.
अरे फिर वो बात <laughs>
<laughs> अभी तो भाई आ, मतलब आधी बुक शुरू हुई है आ, और एक घंटे से ज़्यादा हो गया है और अभी जाना भी है। आ, तो समय की भी पाबंदी है है ना?
बुलाती है मगर जाने का नहीं।
तो नहीं नहीं जाना पड़ेगा आपको आ, हम भेज के मानेंगे। <laughs> तो शीघ्र ही दूसरा रिकॉर्ड करेंगे आ, उसमें मीट जो है बुक का जहाँ से पुस्तक वास्तव में शुरू होती है तो उसको हम डिस्कस करेंगे।
<laughs> यस, हाँ, व्हाट हम्म
मॉडर्न Haryana के जो बनने की कहानी है, स्टेट बनने की कहानी है, उसकी स्ट्रगल क्या है, उसमें कौन-कौन लोग थे जिन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया, और फिर उसके बाद तो गुड़गांव की कहानी है, बॉक्सिंग स्पोर्ट्स की कहानी है, पता नहीं कहानियों ही बहुत बहुत कहानियाँ हैं।
बॉक्सिंग, गुड़गांव, गुड़गांव के बंदे की, बॉक्सर्स की, रेसलर्स की, विमेन की, women you know doing very well in media and you know Bollywood and in fact modern you know ये डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जो हमारी uh, विधानसभा होती है and then Lok Sabha, Rajya Sabha also, Haryana की women have made a very notable impact.
बिल्कुल बिल्कुल। hmm. Hmm.
In fact, um, you know, just before we close this discussion, Sushma Swaraj ji, uh, External Affairs Minister of India and a very, you know, most popular and very loved politician, um, uh, remembered recently with her Padma Award as well.
hmm. hmm hmm hmm. Hmm.
Unki origins, she was a politician from Haryana.
Hmm.
Uh, Doctor Mangal Sen ji ke saath, uh, she was the one who was carrying BJP's flag for the longest time.
और पिछली जो सरकार बनी थी भाजपा की 2014 से पहले उन्नीस सौ छियानवे में, भाजपा और Haryana विकास पार्टी बंसीलाल जी की, उसमें उसको उस गठबंधन को बनाने में भी उनका उनका ही बहुत बड़ा रोल था।
हम्म, का बहुत बड़ा रोल था। हम्म,
तो Arjun भाई फिर से मिलेंगे शीघ्र ही, और इस बुक में जो असली Haryana, जो आज का Haryana है, उसके बारे में थोड़ा और चर्चा करेंगे। अभी तो हमने थोड़ा पास्ट के बारे में ज़्यादा बात की है, तो रिसेंट पास्ट के बारे में अगले एपिसोड में बात करेंगे।
हम्म, एपिसोड में। Thank you very much.
धन्यवाद, thank you.
धन्यवाद। जय Hind. Ram Ram.
Ram Ram भाई।